सो नमस्कार दोस्तों, मैं किशन स्वागत करता हूं आपका अपने technicalcpu यूट्यूब चैनल में। दोस्तों कैसे हो आप? सो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं bank of baroda account freeze के लिए ये वीडियो होने वाला है। जैसा कि आप लोगों को पता है कि इस चैनल पे बैंक ऑफ बड़ौदा को freeze को लेकर दोस्तों तीन से चार वीडियो मैं डाला हुआ हूँ। चारों में अच्छी अच्छी जानकारी आप लोगों के साथ शेयर किया हूँ। आप लोगों ने काफ़ी लोगों का account भी उससे अनफ्रीज हुआ है। आप लोगों ने बहुत ही अच्छा प्यार कमेंट करते हैं तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है, ताकि और मैं विजिट करके ब्रांच पे और नए नए जानकारी आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। तो दोस्तों आज एक न्यू मेथड के साथ मैं इस वीडियो में आ गया हूं। इसमें मैं आपको अगर आपका account freeze हो गया है तो ये वीडियो देखने के बाद मैं हंड्रेड परसेंट तो नहीं कहूँगा, लेकिन अगर स्टेप्स को आप फॉलो करते हो तो आपका account जरूर जरूर अनफ्रीज हो जाएगा। तो इस वीडियो में ये सारी बातें बताने वाला हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा, ताकि इसके रिलेटेड कोई भी वीडियो डालूं आपके पास उसका तुरंत नोटिफिकेशन चला जाए और आप उसका लाभ उठा सकें। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि चैनल पे चार वीडियो के आसपास में पड़ा हुआ है bank of baroda account freeze को लेकर। इसमें मैंने सारी वीडियो में तीन तीन स्टेप्स बताए हैं, जो कि बहुत ही अच्छा, बहुत ही शानदार रिस्पॉन्स आप लोगों के आशीर्वाद से मिला है। और आज भी तीन मेथड्स तो वही रहेगा। एक मेथड मैं अपने तरफ से आपको बताने वाला हूं, जो कि आप लोगों का सबसे ज्यादा सवाल रहता है। वह सवाल यह है कि जब भी हम अपने ब्रांच में, नियरेस्ट ब्रांच में जाते हैं जहां पे हमने खाता खोला हुआ होता है, वहां पे जब हम जाते हैं तो बैंक वाले साफ-साफ मना कर देते हैं बहुत लोगों को कि भाई इस बैंक में आपका खाता नहीं खुला है, मतलब इस ब्रांच में, सॉरी, इस ब्रांच में आपका खाता नहीं खुला है और इस account का डिटेल या कोई रिकॉर्ड हमारे पास नहीं है। वो लोग खोजते हैं, काफ़ी खोजबीन करते हैं आपके account नंबर को, लेकिन उनके पास आपके account का कोई रिकॉर्ड नहीं रहता है। तो अगर इस तरह की बातें आपके सामने आ रही है, इस तरह का मैनेजर, कैशियर कोई भी हो, ठीक है, कोई भी एम्प्लॉय उस बैंक का हो, अगर आपको ये सारी ऑप्शन बता रहा है तो आपको करना क्या है। अगर मान लीजिए आपका account freeze हो गया है तो सबसे पहले आपको मैं तीन स्टेप्स बताऊंगा। पहले नंबर पे आपको क्या करना है, account आपका freeze हो गया, सबसे पहले आपको अपने नियरेस्ट ब्रांच में एक बार जाना है। नियरेस्ट ब्रांच में जब आप जाएंगे, ठीक है, वहां पे आपको अपना जो कोड होता है, रेफरेंस कोड होता है वो और account नंबर के साथ आपको नियरेस्ट ब्रांच में जाना है। वहां पे मैनेजर से डायरेक्ट भेंट करिए, मुलाकात करिए कि सर मैंने ऑनलाइन खाता खोला हुआ था और कुछ कारण से कुछ आइडेंटिटी वेरिफिकेशन इशू होता है। यही इशू ज़्यादातर होता है क्योंकि लोगों का आइडेंटिटी वेरिफिकेशन ही नहीं हो पाता है, वेलकम किट उनके घर नहीं जा पाता है, तो बैंक वाले उन्हें अननोन करके और account को freeze कर देते हैं। नॉर्मल freeze होता है, freeze से ज़्यादा आप लोग टेंशन मत लीजिएगा। freeze का मतलब टेम्परेरी लॉक होता है, वो चालू होता है, लेकिन थोड़ा सा प्रोसेस आपको करना पड़ेगा। आप लोग हार मान जाते हैं कि सर नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है, तो भाई कुछ लोगों का अगर नहीं हो रहा है तो इसका समाधान मैं आपको बता रहा हूँ, यही स्टेप्स आपको फॉलो करना है, ठीक है।
तो आपको ब्रांच पे जाना है, मैनेजर से भेंट करना है, उनसे बोलना है कि सर मेरा account freeze हो गया है। अगर मैनेजर कह रहा है कि नहीं भैया मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा, कुछ भी मत करिए, आप घर चले आइए। दूसरा ऑप्शन आपको स्क्रीनशॉट यहाँ पे शो हो रहा होगा इस वेबसाइट, यानी कि ये बैंक ऑफ बड़ौदा का ऑफिशियल वेबसाइट है, ये कंप्लेंट वाला, ठीक है, बैंक ऑफ बड़ौदा का ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पे आपको कंप्लेंट करना है। आपके जोन में भी एक हेड ऑफिस होता है बैंक ऑफ बड़ौदा का, आपके जोन यानी कि मंडल में, वह यहाँ पे ऑप्शन को सिलेक्ट करिएगा और अपना डिटेल वगैरह सारा का सारा उस पर फिल अप कर दीजिएगा। फिलअप करने के बाद हफ्ते दिन के अंदर आपके पास फोन आएगा। दूसरा स्टेप ये हो गया। और तीसरा नंबर पे दोस्तों आपको क्या करना है कि पहले ही घर पे आप रह के फोन करिए, बैंक ऑफ बड़ौदा का टोल फ्री नंबर यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा, इस पर आपको कॉल करना है, ठीक है। बैंक ऑफ बड़ौदा का टोल फ्री नंबर ये है, इस पर आपको फोन करना है। इस पर फोन करने के बाद कस्टमर केयर से अपनी सारी बातें बतानी है कि सर मैंने ऑनलाइन खाता खोला हुआ था, बैंक पे जाने के बाद वहां पे लोग बोल रहे हैं कि इसकी कोई, इस खाते से संबंधित हमारे पास कोई जानकारी नहीं है। तीसरा स्टेप ये हो गया। अब आपको चौथा स्टेप, जो कि पहले आपने ब्रांच पे गया था और मैनेजर या कोई एम्प्लॉय कह रहा है कि मैं कुछ नहीं जानता हूं इस खाते के बारे में, जो कि आप लोगों का सबसे ज़्यादा सवाल होता है। तो दोस्तों ये आपको ये जो इतना स्क्रिप्ट है, ये जो मैं आपको बोलने वाला हूँ वो बहुत ही शानदार, बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। तो नॉर्मली देखिए आपको क्या करना है कि उस ब्रांच में जाना है जहाँ पे आपने खाता खोला हुआ था, और वहां पे जाने के बाद एक बार मैनेजर से भेंट करिएगा कि सर account freeze है, नहीं हो रहा है, बैंक वाला आपको मना कर दे रहा है। अब आपको क्या करना है कि तुरंत बैंक ऑफ बड़ौदा के टोल फ्री नंबर यानी कि कस्टमर केयर नंबर पे फोन करना है। तुरंत वहीं पे बैंक में ही आपको फोन करना है और टोल फ्री नंबर जो कस्टमर केयर आएगा हमारे बैंक ऑफ बड़ौदा का, उस पर बात करना है और उसको बताना है। अगर वो कोई स्टेप्स बता रहा है तो नॉर्मली आप कहिए कि सर मैं जिस बैंक में अपना खाता खोला हूँ, यानी कि जिस बैंक मतलब बैंक ऑफ बड़ौदा में खाता खोला हूँ और जिस ब्रांच में मैंने खोला था उसी ब्रांच में मैं बैठा हूँ और साहब बोल रहे हैं कि हमारा account का रिकॉर्ड इनके पास नहीं है, तो डायरेक्ट आप कस्टमर केयर अधिकारी का फ़ोन अपने बैंक मैनेजर या उस बैंक के, बैंक ऑफ बड़ौदा के बैंक के एम्प्लॉय को दे दीजिए। अब वो सारा स्टेप्स उसको समझाएगा कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। अगर कोई फॉल्ट है तो उनको गर्म कर भी करेगा ताकि आपका account जल्द से जल्द अनफ्रीज हो जाए, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, ये चार स्टेप्स जो मैंने आपको बताए हैं वो चारों चीज़ आपको फॉलो करना है। टोल फ्री नंबर पे कॉल करके डायरेक्ट उस बैंक में उस बैंक के अधिकारी से कस्टमर केयर से बात करा दीजिए, आपका प्रॉब्लम जो भी है वह सॉल्व हो जाएगा। दोस्तों ये चीज़ हमारे साथ हो चुका है, मैंने मेरा account खुद freeze हुआ था और ये सारा स्टेप्स मैंने फॉलो किया है। मेरा account ज़्यादा दिन, हफ्ता से दस दिन के अंदर ही मेरा account पूरी तरह से अनफ्रीज हो गया, चालू हो गया था। तो मैं चाहता हूं दोस्तों कि आप लोगों को बेहतर जानकारी दूं ताकि आप लोगों का भी ये account जो freeze है दोस्तों वो जल्द से जल्द अनफ्रीज हो, क्योंकि सर बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाता है जब हम ब्रांच के चक्कर लगाने थक जाते हैं कि भाई account अनफ्रीज करो, account अनफ्रीज करो, तो काफ़ी दिक्कत होता है। बहुत लोगों को तो कुछ पेमेंट भी उसमें फंस जाता है, चार पाँच हज़ार दस हज़ार पेमेंट भी फंस जाता है, वो निकलता ही नहीं जब account freeze हो जाएगा तो।
तो दोस्तों घबराने की बात नहीं है, वो पैसा आपका निकल जाएगा। ये स्टेप्स आप फॉलो करिए और प्लीज़ ऐसे ही प्यार आप हमारे चैनल पे बनाए रखिए और आपका account जो है वो पूरी तरह से अनफ्रीज हो जाएगा। आप इस स्टेप्स को फॉलो करिए। अगर इस स्टेप्स से आपका account account अनफ्रीज हो जाता है तो यार नीचे कमेंट करके जरूर अपना प्यारा सा भाव दीजिएगा, ताकि मुझे काफ़ी एक्साइटेड हो और मैं आप लोगों के लिए अच्छा अच्छा इन्फॉर्मेशन देता रहूँ। तो आज की वीडियो में यही बात करने वाला था। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो दोस्तों आज के इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।